चर। एक चर वह संख्या है जिसमें कोई निश्चित मान नहीं होता है। यह विभिन्न मान ले सकता है। किसी चर को प्रदर्शित करने के लिए हम किसी अक्षर जैसे M, L, P, X, Y, Z का उपयोग कर सकते हैं। सामान्य नियमों में चरों का उपयोग, ज्यामिति के नियम, किसी वर्ग का परिमाप एक वर्ग में चार भुजाएँ होती हैं और वे लंबाई में बराबर होती हैं। इसलिए एक वर्ग का परिमाप होगा बराबर वर्ग की भुजाओं की लंबाइयों का योग जो वर्ग की भुजा की लंबाई के चार गुणा के बराबर होता है। हम चार गुणा ए अथवा केवल चार ए प्राप्त करते हैं। इस प्रकार हम किसी वर्ग के परिमाप के लिए नियम प्राप्त करते हैं। चर ए का उपयोग हमें इस तरह सामान्य नियम को लिखने देता है कि संक्षेप में और याद रखने में आसान हो। अंकगणित के नियम, दो संख्याओं के योग की क्रम विनिमयता क्रम विनिमय करने का अर्थ परस्पर बदलाव करना है। हम जानते हैं कि चार जोड़ तीन बराबर तीन जोड़ चार दोनों बराबर सात। इस प्रकार योग में संख्या के क्रम का क्रम विनय करने से योग नहीं बदलता है। चरों का उपयोग हमें एक संक्षिप्त तरीके में इस गुणधर्म की व्यापकता व्यक्त करने की अनुमति देता है। माना ए और बी दो चर हैं जो कोई भी संख्या मान लेते हैं, फिर ए जोड़ बी बराबर बी जोड़ ए। इसी प्रकार हमारे पास दो संख्याओं के गुणनफल की क्रम विनिमयता गुणन में संख्याओं के क्रम की क्रम विनिमयता गुणनफल में नहीं बदलती है। उदाहरण के लिए तीन गुणा चार बराबर चार गुणा तीन। योग की स्थिति में चर और ए और बी को उपयोग करके हम दो संख्याओं के गुणन की क्रम विनिमयता को व्यक्त कर सकते हैं, क्योंकि संख्याओं का वितरण माना हमें सात गुणा अड़तीस का परिकलन करने के लिए कहा जाता है। हम निम्न कार्य करते हैं, हम अड़तीस को तीस जोड़ आठ के रूप में लिख सकते हैं, इसलिए वितरणता गुणधर्म का उपयोग करके हम सात गुणा तीस जोड़ सात गुणा आठ प्राप्त करते हैं, जो 210 जोड़ छप्पन अथवा केवल दो सौ छियासठ के बराबर होता है। इस गुणधर्म को संख्याओं के योग के सापेक्ष गुणन की वितरणता के रूप में जाना जाता है। चर का उपयोग करके हम संख्याओं के इस गुणधर्म को व्यापक और संक्षिप्त रूप में भी लिख सकते हैं। माना ए, बी और सी तीन चर हैं, जिनमें से प्रत्येक कोई भी संख्या ले सकते हैं। फिर ए गुणा बी जोड़ सी बराबर ए गुणा बी जोड़ ए गुणा सी।